Bollywood इंडस्ट्री के फाइनेस्ट और प्रोलिफिक एक्टर irrfan Khan ने अप्रैल 29 को मुंबई हॉस्पिटल में आखिरी सांस ली। 53 year old actor Irrfan Khan दो साल से न्यूरोएंडोक्राइन ट्यूमर से जूझ रहे थे। एक्टर irrfan Khan के चले जाने से हिंदी फिल्म जगत को काफी बड़ा सदमा पहुंचा है। irrfan Khan ने अपने फिनोमिनल काम से करोड़ों लोगों का दिल जीता है। irrfan Khan ने Bollywood इंडस्ट्री को कई बेहतरीन फिल्म दिए हैं, जैसे हिंदी मीडियम, पान सिंह तोमर, पीकू। फिल्मों में उनके प्रेजेंस को हम जरूर मिस करने वाले हैं और जिस वजह से irrfan Khan के अनरिलीज फिल्म होने वाला है बहुत जल्द रिलीज लॉकडाउन के खुलते ही। irrfan Khan ने लीड एक्टर का किरदार निभाया है अपने आने वाले फिल्म apno se bewafai में। इस फिल्म के डायरेक्टर दो साल से इस फिल्म के रिलीज को लेकर इंतजार में थे। ये फिल्म अप्रैल को ही रिलीज होने वाली थी, पर लॉकडाउन के चलते ये फिल्म ना हो पाया रिलीज। ये फिल्म एक फैमिली ओरिएंटेड फिल्म है जिसमें लास्ट टाइम हम irrfan Khan के बेहतरीन एक्टिंग को देख पाएंगे।